हमारे साथ बात करने के लिए बीजेपी के सह प्रभारी बंगाल के अमित मालवीय जी हैं। सर, जिस तरीके से mahua moitra ने बयान दिया, क्या ऐसा लगता है कि अब तुष्टिकरण की राजनीति हो रही है देश में?
हमारे देश में बहुसंख्यक समाज के देवी देवताओं, उनकी आस्थाओं पर प्रहार करना सेक्युलरिज्म का हिस्सा माना जाता है। पिछले दिनों tmc के सांसद ने जिस प्रकार का आपत्तिजनक और अभद्र बयान मां काली को लेकर दिया, उस पर Mamata बनर्जी की चुप्पी बहुत सवाल खड़े करती है। क्यों अभी तक Mamata बनर्जी ने mahua moitra को पार्टी से सस्पेंड नहीं किया है? क्यों Mamata बनर्जी ने, जो बंगाल की गृह मंत्री हैं, उन्होंने बंगाल पुलिस को एफआईआर दर्ज करने की इजाज़त नहीं दी है, कार्रवाई करने की इजाज़त नहीं दी है और mahua moitra को अरेस्ट करने की इजाज़त नहीं दी है? ये वही Mamata बनर्जी हैं जिन्होंने नुपुर शर्मा पे तुरंत कार्रवाई की मांग करी थी। यहाँ तक कि बंगाल पुलिस लुकआउट नोटिस जारी कर रही है, समन्स भेज रही है। तो जिस वेस्ट बंगाल पुलिस ने इतनी चुस्ती दिखाई, वो mahua moitra के मामले में चुप क्यों है? क्योंकि Mamata बनर्जी के लिए हिंदू, बंगाली, बहुसंख्यक समाज वोट बैंक नहीं है। अगर यही टिप्पणी mahua moitra ने किसी माइनॉरिटी देवी देवता पर करी होती तो तुरंत कार्रवाई करती, क्योंकि जो अल्पसंख्यक समाज है वो Mamata बनर्जी का वोट बैंक है। ये जो तुष्टिकरण की राजनीति है वो हमारे देश के नेताओं के निर्णयों पर हावी है और ख़ास तौर से उन नेताओं के निर्णयों पे जो अपने आप को सेक्युलरवादी कहते हैं। हिंदू समाज के टॉलरेंस हिंदू समाज की कमज़ोरी है। ये इसी प्रकार का चित्रण अगर किसी अल्पसंख्यक समुदाय के भगवान या गुरु के बारे में करें तो हश्र उदयपुर और अमरावती जैसा होगा, और ये इस बात को जानते हैं। इसीलिए हिंदू देवी देवताओं की आस्थाओं पर लगातार प्रहार होते रहते हैं। लेकिन हिंदू समाज जागृत हो रहा है। हिंदू समाज को ये समझ आने लगा है कि क्रिएटिविटी के नाम पर जिस प्रकार से हिंदू समाज को दबाने का काम किया जा रहा है वो अब और मान्य नहीं होगा, और इसके चलते ये जो डिबेट है, जो चर्चा है, आज सबके सामने है।
तो ये थे अमित मालवीय जी, जिन्होंने कहा कि अब हिंदू समाज जो है वो डरने वाला नहीं है। Cameraman Deepak Chaubey, News India, Delhi.